Hello students, welcome back to again teaching temple. Friends, आज हम देखेंगे past Indefinite tense का interrogative sentence. जैसे कि पिछले वीडियो में इसका अफर्मेटिव और निगेटिव सेंटेंस के बारे में आप देखे थे, आज इसका हम interrogative sentence के बारे में देखेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं। सो let get started. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे past Indefinite tense की पहचान क्या होती है। सबसे पहले तो यही हम देखेंगे past Indefinite tense की पहचान क्या होती है। यानी इसकी पहचान यही होता है फ्रेंड्स, यानी कि जिन वाक्यों के अंत में अगर आपको मिले, यानी कि जिन वाक्यों के अंत में ता, था, ती, थी, ते, थे, आ, ई, ए या सका, सकी, सकी, ऐसा सेंटेंस मिले तो ये हमारा क्या होता है, past Indefinite tense होता है। तो इसका हम आज interrogative sentence के बारे में देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम इस स्ट्रक्चर को देखेंगे, यानी इसी स्ट्रक्चर को आप रख कर पूरा सेंटेंस यानी past Indefinite tense का interrogative sentence बहुत ही इजीली तरीके से आप बना लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम इंटरोगेटिव वर्ड रखते हैं, plus did plus subject plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और हमारा क्या नेसेसरी होता है क्वेश्चन मार्क का, यानी कि इंटरोगेटिव वर्ड का चेन। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए रूल है, यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हमेशा हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, ये तो ये पता है आपको। तो देखिए यहाँ पर हम सेंटेंस देखेंगे। सेंटेंस हमारे क्या सेंटेंस आप देखें बिल्कुल अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा कि past Indefinite tense का interrogative sentence कैसे बनाया जाता है। तो देखिए, क्या नौकर ने एक प्लेट तोड़ी, क्या नौकर ने एक प्लेट तोड़ी, ई आ रहा है आपको, यानी कि ये past Indefinite tense का सेंटेंस है, और क्या आ गया यानी कि interrogative sentence है। ठीक है, तो देखिए क्या के लिए हम डिड को सबसे पहले रख लेंगे। तो देखिए डिड के बाद फिर उसके बाद हम सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, नौकर है, यानी द नौकर, sorry the servant, did the servant and the break, break हो गया यानी कि ब्रेक मीन्स तोड़ना। ठीक है, तो उसका ये फर्स्ट फॉर्म है break a plate. Okay, did the servant break a plate. Next sentence देखेंगे। देखिए क्या तुम देर से कभी नहीं आए, ए आ गया ए, कभी नहीं आए, यानी कि इसकी पहचान ही यही होता है कि आपको लास्ट में ता, था, ती, थी, ते, थे, आ, ई, ए, सका, सके, सकी, यानी ऐसा आपको मिलता है, यानी कि क्या तुम देर से कभी नहीं आए। तो देखिए क्या आ गया, तो सबसे पहले हम इंटरोगेटिव वर्ड को यानी जो हमारा है उसको सबसे पहले ही हम रख लेंगे। तो did you, उसके बाद हम सब्जेक्ट का हमारा क्या तुम यानी you, never कभी नहीं के लिए नेवर का यूज करेंगे, नेवर कम लेट। ठीक, इंटरोगेटिव वर्ड का चिन्ह लगा देंगे।
नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, वह कल कहाँ सोया। देखिए यहाँ पर कल, यानी कि अगर सेंटेंस में आपको बीच में अगर कब, क्यों, कैसे, अगर ऐसा आपको बीच में ही आपको सेंटेंस की मिल जाए तो वहाँ पर हम इसको सबसे पहले रख लेते हैं, यानी इंटरोगेटिव वर्ड यानी इसे सेंटेंस बनाते समय उसको सबसे पहले रख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कहाँ आ गया तो इसको सबसे पहले वेयर, वेयर मीन्स क्या आता है कहाँ, डिड ही स्लीप यस्टरडे, ठीक है, यानी कि where did he sleep yesterday, और फिर क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा देंगे। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, कल तुम्हारे घर कौन आया। कल तुम्हारे घर कौन आया। देखिए आपको हम बताएं हैं कि अगर सेंटेंस में अगर कब, क्यों, कैसे या हमारा प्रश्नवाचक इंटरोगेटिव वर्ड होता है तो ये हम सबसे पहले रख लेते हैं। तो देखिए कौन कौन के लिए हु हो जाएगा, who come to your house yesterday, ठीक है, यानी हु कम टू योर यानी तुम्हारे घर, हाउस यस्टरडे, कल तुम्हारे घर कौन आया आया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लास्ट में लगा देंगे। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, तुमने कल किसका पर्स चुराया, या आ, आ रहा है ना, यानी कि past Indefinite tense का ये भी इंटरोगेटिव वर्ड है, सेंटेंस है। तो देखिए किसका, किसका ये है तो आपको कंफर्म हो रहा है कि ये देखिए यानी कि past Indefinite tense का interrogative sentence है। तो देखिए हुज मीन्स क्या आता है किसका, ठीक है, हुज पर्स यानी कि किसका purse, did he steal yesterday यानी कि उसने कल किसका पर्स चुराया। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, तुमने कल कितने आम खाए। कितने, कब, क्यों, कैसे, कितने, ये हमारा इंटरोगेटिव वर्ड है। तो देखिए इसको सबसे पहले हम रख लेंगे, यानी कि how many, how many means होता है कितने, मैंगोज यानी कि आम, डिड यू ईट यस्टरडे है, हाउ मेनी मैंगोज डिड, फिर उसके बाद सब्जेक्ट का लगाएंगे, सब्जेक्ट यानी यू ईट यस्टरडे, उसके बाद ऑब्जेक्ट लगा देंगे, यानी how many mangoes, mangoes did you eat yesterday और क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा देंगे। सो फ्रेंड्स ये हमारा past Indefinite tense का interrogative sentence बस इतना ही था। तो आई होप आज का वीडियो आपको बहुत यूज़फुल लगा होगा फ्रेंड्स, यानी कि आपको सेंटेंस तो बिल्कुल आपको अच्छी तरह से समझ में आ ही गया होगा कि इंटरोगेटिव वर्ड लगाएं, फिर उसके बाद डिड, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट, और हमारा सबसे नेसेसरी होता है क्वेश्चन मार्क का चिन्ह, ठीक है। जैसे कि अदर सेंटेंस आप देखे हैं बहुत ईजिली तरीके से। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।